तो देखिए, आज जीत का जश्न है, जो तस्वीरें आपको नजर आ रही हैं, ऑस्ट्रेलिया को एक शून्य से हराकर महिला हॉकी टीम ने पहली बार ओलंपिक में सेमीफाइनल में अपनी जगह बना ली है। महिला टीम ने तीन बार की ओलंपिक चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को क्वार्टर फाइनल में धूल चटा दी है। एक शून्य से शानदार जीत हासिल की है और इसी के साथ अपना तीसरा ओलंपिक खेली महिला हॉकी टीम पहली बार सेमीफाइनल में पहुंच गई है। अब सेमीफाइनल में भारत का सामना चार अगस्त को अर्जेंटीना से होने वाला है। उन्नीस सौ अस्सी में टीम चौथे नंबर पर हालांकि रही थी और आगे बता देगी जर्मनी को तीन शून्य से हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई गई है। यहाँ पर पहली बार सेमीफाइनल में जगह बनाई है टीम इंडिया ने। क्वार्टर फाइनल में ऑस्ट्रेलिया को एक शून्य से हराकर भारतीय महिला हॉकी टीम ने शानदार प्रदर्शन किया है और अपनी जीत अब पक्की कर ली है। इसके बाद अब सेमीफाइनल मैच अर्जेंटीना से चार अगस्त को होने वाला है और उसके बाद फिर फाइनल की तरफ रुख कर सकती है भारतीय महिला हॉकी टीम। हालांकि सभी की निगाहें इस मैच पर थी क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है कि ओलंपिक में सेमीफाइनल में पहुंची हो महिला हॉकी टीम और इसी के चलते अब आगे जब आज ऑस्ट्रेलिया की टीम को एक शून्य से मात दी तो अर्जेंटीना के लिए भी कोई मुश्किल नहीं होगी।
हॉकी के हमारे दोनों ही टीम्स ने जो शानदार प्रदर्शन किया है उसके लिए बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं और अगले आने वाले बहुत महत्वपूर्ण मैचेस के लिए भी 135 करोड़ भारतीय की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
महिला और पुरुष दोनों टीमें सेमीफाइनल्स पहुंचना ओलंपिक्स में, वो भी हॉकी जैसे गेम में, बड़ी गेम है, बड़ी जीत है।
इस वक्त हमारे साथ हैं स्पोर्ट्स डायरेक्टर UTTAR PRADESH में आरपी सिंह, और इनका परिचय जो अगर मैं यूं कहूं कि पूर्व ओलंपियन हैं, इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन रह चुके हैं, सेलेक्टर हैं और हॉकी समझिए इनके खून में बसता है। आप कैसे देख रहे हैं इस बार की जो टीम है, चाहे वो पुरुष की टीम हो, महिलाओं की टीम हो, ज्यादातर को आपने ही ट्रेन किया, आप ही ने सेलेक्ट किया है, कैसे देख रहे हैं, कितनी संभावना है इस बार जीत की?
देखिए, ये टीम गेम है और टीम गेम में मैं बताऊं कि जब इंडियन टीम जा रही थी तो पुरुष हॉकी टीम को तो सभी लोग उम्मीद कर रहे थे कि अच्छा करेगी, और चूंकि उस समय मैं वर्ल्ड रैंकिंग में हॉकी जो पुरुष टीम थी वो चौथी थी और महिलाएं नौवें पे हैं। और जो ये मैचेज हुए हैं, आप कह सकते हैं कि पूरा शुरू से लेके अंत तक आप टीवी छोड़ नहीं सकते थे। और महिलाओं की आज जो बात करेंगे, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड में नंबर टू है और तीन बार की ओलंपिक चैंपियन है। उसको हराना बहुत आसान काम नहीं था, लेकिन हम तो यही कहेंगे कि टीम एकजुट होकर खेली, यही तो टीम है। अब इनका जो सेमीफाइनल के बाद, अब क्वार्टर फाइनल के बाद जो सेमीफाइनल मैच होने जा रहा है वो अर्जेंटीना से होगा। और सेमीफाइनल फाइनल ऐसे मैचेज होते हैं कि इसमें कह नहीं सकते कौन टीम जीतेगी कौन हारेगी। तो इस समय इंडिया टीम की जो हम ये कह सकते हैं कि मॉरल जो है काफ़ी ऊपर है और बेहतर प्रदर्शन करे।
कैमरामैन जितेंद्र के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Samachar, लखनऊ।
और हमारे साथ अब झांसी से कुछ खिलाड़ी हैं, वो भी जुड़ चुके हैं और हमारे सहयोगी एस एस झा भी वहां पर मौजूद हैं। एस एस झा, जश्न का दिन जरूर है आज, क्योंकि आज महिला हॉकी टीम ने कमाल करके दिखाया, इतिहास रचा है। ऐसे में जो आपके साथ खिलाड़ी मौजूद है, जरा उनसे बात कीजिए, कितनी खुशी उनमें और वो किस तरीके से देखते हैं इस हॉकी मैच को।
देखिए, महिला की जिस जिस तरह के हॉकी टीम ने शानदार जीत की है, उस खुशी में झांसी के स्टेडियम में हम पहुंचे।
हम्म।
तमाम लोग यहाँ जो युवा खिलाड़ी हैं, महिलाएं, बच्चियां हैं, खिलाड़ी हैं, वो हमारे साथ जो जो नेशनल खेल चुकी वो हमारे साथ हैं। आइए इधर आइए। मैडम, किस तरीके का देखा जा रहा है, आप इंडिया टीम सेमीफाइनल पहुंची है?
जी बिल्कुल, बहुत खुशी की बात है। इतने ये तो ऐतिहासिक दिन है हमारे लिए कि महिला हॉकी टीम सेमीफाइनल में पहुंची है, तो हम लोगों के लिए तो बिल्कुल बहुत खुशी की बात है। ये आने वाली पीढ़ियों के लिए बहुत खुशी की बात है, इनको बहुत अच्छा उत्साह भी मिलेगा उनसे।
अच्छा, क्या कहेंगी और भी कुछ किसी दुआएं देंगी, क्या करेंगी?
हाँ बिल्कुल, हम लोग तो चाहेंगे कि गोल्ड मेडल लेके लौटे हमारी हॉकी टीम, और उसके लिए हम सब लोग प्रेयर भी करेंगे, भगवान से कामना भी करेंगे कि वो और अच्छा खेल का प्रदर्शन करे, साथ ही गोल्ड मेडल लेके लौटे।
अच्छा, एक और खिलाड़ी है हमारे साथ यहाँ झांसी की खिलाड़ी, आइए आगे आइए।
जी।
क्या कहेंगे इंडिया टीम को जिस तरीके से इतना अच्छा खेल रही है?
बहुत ज़्यादा खुशी है और हम चाहते हैं कि ये गोल्ड मेडल लेकर ही आए।
आप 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 कहाँ खेल रही हैं अभी तक?
ध्यानचंद स्टेडियम में।
इसके अलावा और कहाँ कहाँ खेली हैं आप?
नेशनल खेले हैं।
नेशनल खेल के आइए। आप आइए, तमाम जो लड़कियां हैं ये भी क्या कहेंगे इंडिया टीम?
हम्म।
हम लोग बहुत ज़्यादा खुश है कि इंडिया पहली बार सेमीफाइनल में पहुंची है। अब हॉकी को बहुत ज़्यादा स्कोप होगा और हम खुश है कि अब इंडिया कम से कम गोल्ड तो लेकर लिया है हम लोगों के लिए। बस विशेष देंगे बेस्ट ऑफ लक इंडिया, अच्छे से खेलना।
अच्छा, आने वाले समय में आप भी आइए, क्या आप भी खेलेंगे या पहुंचेंगे यहाँ तक?
जी।
क्या क्या लगता है बताइए? कुछ कुछ पता नहीं। आइए आप ही आइए, इधर आइए। ये अच्छी खिलाड़ी है, छोटी बच्ची है। आ, क्या कहेंगे इंडिया टीम के, बताइए? इतना खुशी है,
जी, इतनी खुशी है कि मतलब कुछ कहा नहीं जाए। पहली बार टीम इंडिया सेमीफाइनल में जो पहुंची है, बॉयज़ गर्ल्स दोनों, तो विशेष यही है कि वो गोल्ड मेडल आए और हॉकी का नाम बहुत ही अच्छा करें, बस यही हमसे गॉड।
मैडम, जिस तरीके से इंडिया टीम ने बाजी मारी है सेमीफाइनल में, पूरा इतिहास पूरा चेंज कर दिया, बदल गया इतिहास।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये ऐतिहासिक क्षण है हम लोगों के लिए कि महिला हॉकी टीम ने सेमीफाइनल में जगह बनाई। मतलब आप ये सोचिए कि तीन बार की गोल्ड मेडल विजेता ऑस्ट्रेलिया को हराया और हम तीन बार ओलंपिक में गए हुए हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात। हम रैंक में उनसे कहीं बहुत पीछे आते हैं, उस उस हिसाब से हमने ऑस्ट्रेलिया टीम को हराया, तो बहुत हम भारतवासियों के लिए तो बहुत ही जश्न का दिन है आज।
हमारे स्टेडियम के कोच हैं, इनसे ही बातचीत करेंगे। ये लोग बच्चे को सिखाते रहते हैं, सारी चीजें यहाँ देखते रहते हैं। सर क्या कहेंगे इसे, बताइए?
देखिए, ये बहुत अभूतपूर्व उपलब्धि है आज भारत देश के लिए कि हमारी लड़कियों ने बहुत शानदार प्रदर्शन करके भारत को एक स्वर्णिम इतिहास रचने में अपना पूरी जोर लगाया है और संभवतः पहली बार भारतीय महिला हॉकी टीम सेमीफाइनल पहुंची है और हम लोग यही चाहेंगे कि हमारी लड़कियां जो सेमीफाइनल पहुंची हैं ये वहां पे श्रेष्ठ प्रदर्शन करें और वहां से स्वर्ण पदक लेके आएँ। यही हमारे झांसी की जनपद की और हम सभी खिलाड़ियों की और हमारे जनपद वासियों की कामना है।
देखिए आपको बता दें कि।
ऐसा जो आप बिल्कुल देखिए, बेशक ऐतिहासिक क्षण और इसी के साथ आज हर एक खिलाड़ी खुश है और हर एक वो नागरिक खुश है जो भारत में रहता है, इस मैच को देखता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए। बस्ती की खबर का रुख करेंगे जहां।